Hello friends, स्वागत है आपके अपने YouTube channel online GK GS classes में। Friends, online GK GS classes जो है आपको जीके और जीएस से related tricks and topics provide कराता है। लेकिन आज जो है आप लोगों के लिए एक reasoning का टॉपिक्स लेकर आ गया है, जिस टॉपिक्स का नाम है classification. इससे पहले भी हमने reasoning के दो टॉपिक्स पे video बनाए हैं, जिस टॉपिक्स का नाम था कोडिंग डिकोडिंग और एनालॉजी टेस्ट। अगर आप वो video नहीं देखे हैं तो वो वीडियोस जो है आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर reasoning नाम से प्लेलिस्ट बना है वहाँ से देख सकते हैं, या इस video के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहाँ से भी आप video को देख सकते हैं, क्योंकि उसमें हमने बताया है कि कोडिंग डिकोडिंग को किस प्रकार बनाया जाता है और अल्फ़ाबेट के उल्टा यानी ए बी सी डी का उल्टा क्या होता है इसके बारे में हमने ट्रिक भी बताया है और एनालॉजी टेस्ट को aasan bhasha में samjhaya भी है। तो आज जो है reasoning के classification टॉपिक्स को बहुत ही अच्छी तरह से पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए video को शुरू करते हैं। सबसे पहला classification. Classification का हिंदी होता है वर्गीकरण। वर्गीकरण कहने का मतलब बंटवारा, यानी कि बांटना, अलग करना। वर्गीकरण का अर्थ होता है अलग करना। तो classification, कोडिंग डिकोडिंग और एनालॉजी जो है reasoning के बेसिक टॉपिक्स हैं, और इन तीनों टॉपिक्स में से आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं उसमें प्रश्न आ ही जाते हैं। तो ये जो है बेसिक हैं और इन सभी को पढ़ना बहुत ज़रूरी है अगर आप किसी exam की तैयारी कर रहे हैं तब। तो classification में क्वेश्चन पूछे कैसे जाते हैं? क्वेश्चंस पाँच या चार ऑप्शन दिया हुआ रहता है और सभी क्वेश्चंस के हेडिंग में लिखा हुआ रहता है इनमें से कौन अलग है, यानी classification का अर्थ होता है अलग करना। तो आपको चार या पांच ऑप्शन दिया हुआ रहेगा और उसमें से एक अलग करना है और वो होगा उसका आंसर। तो बेसिकली जो हैं लड़के अलग करने के मकसद से video पर क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, लेकिन मेरे अनुसार आप चार या पांच ऑप्शन में से आप चार को मिलाइए कि इसमें से जो है कौन-कौन का रहन सहन जो है एक जैसा है। तो अगर आपको चार ऑप्शन में से तीन का रहन सहन एक जैसा मिल जाता है तो चौथा ऑप्शन जो है डायरेक्टली वो अलग हो जाता है अपने आप।
तो इस प्रकार बनाइए। और reasoning जो है जितना जल्दी आप उसका सॉल्यूशन कीजिएगा exam में उतना ही आप ज़्यादा मार्क्स कर पाइएगा। ज़्यादातर लड़के जो हैं हर बार में क्वेश्चंस को ज़्यादा जल्दी में करके आते हैं, जिससे उनका जो है एक क्वेश्चन गलती होता ही है, उसके साथ साथ सही वाला जो आप बना के आते हैं उसका भी 0.2% जो है कट जाता है। तो आइए समझते हैं। क्वेश्चन देखिए इस प्रकार पूछे रहेंगे, जिसमें से पांच ऑप्शन आपको दिया हुआ रहेगा और उसमें से एक अलग करना है। जैसे कि इसमें दे दिया है football, volleyball, cricket, chess, hockey, इसमें से एक अलग बताना है। तो अलग फुटबॉल जो है मैदान में खेला जाता है, वॉलीबॉल मैदान में खेला जाता है, क्रिकेट मैदान में खेला जाता है, हॉकी मैदान में खेला जाता है। बचा कौन? चेस बचा। तो चेस जो है इसका आंसर होगा। इसी प्रकार आपको अलग करना है। आप सभी को पहले ऑप्शन को मिलाइए कि कौन जो है इनमें सेम है, उसके बाद एक अलग अपने आप हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये अंक के आधार पर भी classification पूछता है, तो उसको कैसे बनाएंगे। देखिए ऑप्शन में है 216, 729, 125, 648, 512। तो इसको हम पहले दिमाग में सॉल्यूशन करेंगे किस पे जो है डिपेंडेंट है। तो देखिए 125 आपको ध्यान में आ रहा होगा कि ये 5 का जो है क्यूब है, 5 का क्यूब है 125, एक बा 512 जो है 8 का क्यूब है, ठीक है, 729 जो है 9 का क्यूब है, 216 जो है ये 6 का क्यूब है, और ये 648 किसी भी नंबर्स का क्यूब नहीं होता है, आप जानते हैं। तो इस तरह से ये जो है अलग हो गया और इसका आंसर जो है 648 हो गया। फिर जो है अल्फ़ाबेट्स पे भी जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो अल्फ़ाबेट्स पे किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए ऑप्शन है A E A I I O E I O U. इसमें आपको कॉमन क्या लग रहा है कि सब जो हैं वॉवेल्स अल्फ़ाबेट हैं। वॉवेल कितने होते हैं? तो वॉवेल 5 होते हैं, A I A E I O U, 5 vowel होते हैं बी सी डी में, और 21 जो हैं कॉन्सोनेंट होते हैं। तो इनमें से सभी अंक जो हैं वॉवेल हैं, पहली बात। उसके बाद ए के बाद ई आता है, तो ए के बाद देखिए यहाँ पे ए के बाद ई लिखा हुआ है, ए के बाद आई नहीं आता है, ये इसको घेरा लगाएंगे। आई के बाद ओ, आई के बाद ओ है, ये सही है। फिर ई के बाद आई, ई के बाद आई, ये भी सही है, ये भी सही है। और ओ के बाद यू, ओ के बाद यू है, ये भी सही है। तो यहाँ पे गलती कौन सा है, बी नंबर, यानी कि ये सब, ये पांचों में से अलग है, तो ये जो हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। तो आपको classification में जो है अलग करना रहता है, अलग करना। अब आइए शब्दों के आधार पे देखिए, यहाँ पे भी हमने शब्दों के आधार पे पढ़ा था, लेकिन ये इंग्लिश में था। आइए अब हिंदी में थोड़ा समझते हैं। जैसे कि ऑप्शन है देखना, देखना जो है आँख का काम है, सुनना कान का काम है, गंध यानी सूंघना, गंध हम लोग स्मेल लेते हैं वो नाक का काम है, स्पर्श यानी छूना त्वचा का काम है, जीभ का काम है स्वाद लेना। लेकिन यहाँ पे अंतर क्या है, देखना इधर है, आंख इधर है, यानी जो काम करना है वो लेफ्ट साइड में है, बाकी सब राइट साइड में है। लेकिन यहाँ पे जो है काम है लेफ्ट साइड में और ये जो है राइट साइड में, यानी ये जो है इन पांचों में अलग है, अलग है। classification का मतलब ही अलग करना है, तो ये जो है इसका आंसर होगा। आइए टाइप फाइव समझते हैं, अंकों के आधार पे है। पहला ऑप्शन है चौदह नौ सत्रह आठ इक्कीस छः बयालीस तीन। आप मन में तुरंत सॉल्यूशन कीजिए कि कैसे कैसे ये जो है दिया हुआ है। अगर चौदह और नौ को जोड़ा तो पच्चीस, सत्रह आठ को जोड़ा पच्चीस, ठीक है, चौदह और नौ को जोड़िएगा तो तेईस होता है, सॉरी तेईस, यहाँ पे पच्चीस, यहाँ पे सत्ताईस, यहाँ पे पैंतालीस, ये तो ऐसे ही अलग है। फिर जो है गुना करके देखेंगे तो गुना इसमें कीजिए, गुना कीजिए, चौदह में नौ से गुना किए वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, सत्रह में आठ से गुना किए वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, इक्कीस में छः से गुना किए, सत्रह में आठ से जब गुना कीजिएगा तो वन हंड्रेड थर्टी सिक्स आएगा, थर्टी सिक्स, और इक्कीस में एक सौ छब्बीस, बयालीस तिया एक सौ छब्बीस। तो इनमें से तीन का आंसर एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस आया, लेकिन सेकंड का नंबर जो है यानी सत्रह और आठ को इंटू करते हैं तो एक सौ छत्तीस, वन थर्टी सिक्स आएगा, यानी इन चारों में जो है बी ऑप्शन जो है अलग है, तो इसका आंसर होगा बी नंबर। आइए एक और क्वेश्चन देखते हैं। ऑप्शन क्वेश्चन इस प्रकार दिया है, ए में ऑप्शन है ए, बी में बी, सी में सी, डी में डी। अब इसमें बताइए इसमें अलग कौन है? आप तो कहेंगे कि ए एक नंबर पे आता है, बी दो नंबर पे आता है, सी तीन नंबर पे आता है, डी चार नंबर पे आता है। लेकिन आपने कभी दिमाग लगाया कि बी जो है कॉन्सोनेंट है, सी कॉन्सोनेंट है, डी कॉन्सोनेंट है, ए जो है वॉवेल है, यानी इसका आंसर जो है ए होगा। Reasoning में आप जितना ज़्यादा दिमाग का उपयोग करते हैं, और ये कैसे होगा, आप जब अपने पढ़ाई का दो से तीन घंटा Reasoning और मैथ्स पे देंगे तो आपका रिजल्ट जो है यहीं से बनता है, Reasoning और मैथ्स से। उसके बाद करंट अफेयर पढ़िए और बाकी सब video के लिए जो है मेरा चैनल काफ़ी है उस पर। और Reasoning और मैथ्स घर पे पढ़िए, होमवर्क कीजिए उसका, उसके लिए आपको दो से तीन घंटा अपने पढ़ाई का देना होगा, तभी जो है आप किसी भी exam को क्लियर कर पाएंगे। तो आपको एक ऐसा video लगा आप अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो गाइस, video देखने के लिए thank you.